पहलना सुनों फोड दी अब आज सासी गाल जी मैं डाक्टर गौर्वजी तो ये वीडियो जेडी बना रहे हैं एहे फोड दी पावर टेस्टिंग लीवी है ते नाल नाल वट्टा वड़े चो नेजी भाई दीगी है एहे तन्ह यार फोड है ते दे च पेस्टन फारम ट्रैक एडी आई साथ ठाले हो पाए होए ने ते नाली पांप भी एडी आई कीता है दा ते एहे बट्टा मले चो नेजी बहाई है ये हून काट चक्रां ते एक कहियार चक्र ते चल रहे है ते यार गयार फोड़कर चंगी परफॉर्मेंस है एदे नाला आएं कहलो के इंजनेता थोड़ा बड़ा हो गया पहला है संताडी पावर से होन एहे लगबग पच्वंजा हार्स पावर जड़ा है ट्रैक्टर हो गया बिना लोड तो बड़े राम नाला चल रहे है ट्रैक्टर तो हेटांस तर के देख देयां एहे बहुत वदिया भ्रहाई जड़ी कर साग देयां किसे भी इंपलीमेंटर नाला कजिया दे मनाच ए तबियां पूरियां शड़ियां हो याने और हुन दिखिए अड़्वाड चक्रादे ट्रैक्टर दी की परफॉर्मेंस है तर के देखिए कि आप अपने गए जी बान थे आप तबीया दे भी पुर्ले पासे बना आया है कि यह दूंगे जा सकना है कि अब यह पूरी यह शटिया हो जाने आप इदर ले पास से बत्तावाला चोंग नाजिया आप हाथा विच्छे कर्चे ने लेदे लेद दो प्रों जुरूर फूप किया है वह अब हाँ बन रहे हैं जाने कुई दिक्कताली गाले नहीं है कि बाबा हाई दी आएदे नाली परले पासे थोड़ा दूज्जा बहान सी यह जानी आए दर ले बासे अइधे तक कर देखे नहीं हमना खड़ा दा एधर ले बासे बट्टाना चोंग आए आधर ले पासे दूज्जा है कि दूगर के लाए हुआ अधर भी तब यह फेरी आने नाली फेर रहे हैं ना ने इस अधर ले बासे भी ए रेच हाले में टीफोल लद कर चांदी भी एड़ी को समस्या है नी बिची दाबत पर जानते ने के पिछले साल भी असी एही एक्सपरिमेंट कीता सी ते दूज्जा साल है कोई दिक्क्त निया दूमाद रोटा वेटर नाल इन बीज दियांगे ट्रेक्टर दा कम नमा करवाए थी जानिए इंजिन फा आरम साथ ठाले पिस्ट निपाए ने हैगा भोड़ करना जा रहा है नाल दीना पावर टेस्टिं में भी हो रही है बाकी कोई दिक्कत अलिगा ले नहीं बिल्कुल भी आई थे जमें उरे उद्रों भी गेड़ा आगा एदरों भी यह बहान थोड़ा थोड़ा था ठान चा कोशिश करो भी जड़ी वहां यहों भी एसे पासे वह लकी ती जावे बदिया रहनी है ते बाकी चंगी यह प्रेक्टिस है इसनों पंजाब पतर ते पणाये जावे तांकि इसी पानी बारे क्यूंकि महार वीडियो जहीं कहना भी पानी दी बचत अपनू करनी पैनी है ए देहे हुन अपने वास्ते एदा कोई हली है नहीं तांकर करके ए तरीके जैब आप पना लिए तां मेरी ख्याल चे बेतर है आज लिए नहीं शुक्रिया जी